हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Market Gyan में। आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं yes bank के बारे में। इस वीडियो में हम देखेंगे बेसिकली एक रिपोर्ट के थ्रू कि आखिर यहाँ से आ, क्या कुछ टारगेट्स हो सकते हैं, क्या कुछ लेवल्स हो सकते हैं, और अगर किसी भी इन्वेस्टर ने 18 से 20 के बीच में इन्वेस्टमेंट किया है या फिर उससे थोड़ा सा भी कम पे अगर इन्वेस्टमेंट किया है तो क्या कुछ स्ट्रेटजीज़ हो सकती हैं जो कि वो अपना कर आ, सही रिटर्न कमा सकते हैं। और साथ के साथ जनवरी मंथ में म्यूचुअल फंड्स की होल्डिंग्स में क्या कुछ चेंजेस हुए हैं, पॉजिटिव या फिर नेगेटिव या फिर न्यूट्रल, वो भी हम इसी वीडियो में देखने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक आप जरूर देखें सो that आपको सारी चीज़ें जो हैं वो अच्छे से समझ में आ जाए। और अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। एम करते हैं कि थाउजेंड लाइक इस वीडियो पे मिल जाए, तो प्लीज़ प्लीज़ थाउजेंड लाइक इस वीडियो पर ज़रूर करवाइएगा। सबसे पहले यहाँ पर अगर आप देखोगे तो yes bank की जो क्लोजिंग थी वो आपको नेगेटिव देखने को मिली थी, और इवन जब से अगर आप देखोगे यहाँ पे जो रिजल्ट्स आए हैं तब से ही नेगेटिव माहौल बना हुआ है। तेईस रुपये पैंसठ पैसे twenty three point six five पर शेयर की क्लोजिंग हुई, लगभग एक परसेंट के नेगेटिव मूवमेंट के साथ। ठीक है, बाकी वॉल्यूम वगैरह के बारे में हम लोग प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं, तो मैं सबसे पहले यहाँ पे आपको डायरेक्ट रिपोर्ट पर लेकर चलता हूँ। Yes bank share 2024 यानी कि 2024 के लिए yes bank का जो शेयर है वो एक अपॉर्चुनिटी है या फिर यहाँ पे इन्वेस्ट करके आपका पैसा डूब सकता है। इस रिपोर्ट में पूरी तरीके से डिटेल में डिस्कस किया है और इन्हीं कुछ क्वेश्चंस के आंसर हम इस रिपोर्ट के थ्रू ढूंढने वाले हैं। परफॉर्मेंस के बारे में बात करें तो पिछले कुछ महीनों में yes bank के शेयर ने अपने निवेशकों को अच्छा रिटर्न बनाकर दिया है। ठीक है, ये अगर आप देखोगे तो परफॉर्मेंस Q3 से पहले काफ़ी अच्छा चल रहा था। एक महीने में लगभग 18 परसेंट के आसपास रिटर्न्स बने हैं, और वहीं पिछले अगर आप यहाँ पर देखते हो तो छः महीने में लगभग 40 परसेंट के आसपास का मूवमेंट देखने को मिला है, रिटर्न्स देखने को मिला है। इसके शेयर्स जो इक्कीस रुपये पर थे वो तेईस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहे हैं और एक टाइम पे ये 25-26 तक भी गए हैं। लेकिन अगर आप देखोगे तो जैसा कि मैंने मेंशन किया, आप सभी को पता होगा कि जब से Q3 के रिजल्ट्स आए हैं तब से चीज़ें थोड़ी सी नेगेटिव हुई हैं और उसी के बाद से आपको कॉन्टिन्यूसली जो मूवमेंट है वो नेगेटिव देखने को मिल रहा है। फाइनेंशियल ओवरव्यू एक बारी जान लेते हैं तो कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन इस टाइम पे, यानी कि जिसको आप मार्केट कैप बोलते हो, वो sixty two thousand five hundred and eighty five crore है, जो कि एक अच्छा खासा मार्केट कैपिटलाइजेशन माना जाता है। जबकि प्रॉफिट ग्रोथ में नेगेटिव ट्रेंड जो है वो देखने को मिल रहा है। लेकिन अगर हम Q3 की बात करें तो वहाँ पे आपको पॉजिटिव मूवमेंट है। इसके एसेट और लाइबिलिटीज़ भी बड़े हैं।
जो कंपनी के लिए अगर आप देखोगे तो वित्तीय स्थिति की ओर इशारा करते हैं। एसेट लाइबिलिटी डायरेक्टली आपको फाइनेंशियल हेल्थ बताता है कंपनी की कि एसेट ज़्यादा है या लाइबिलिटीज़ ज़्यादा हैं, तो वो भी यहाँ पर आपको इंक्रीज होते हुए नज़र आए हैं। वहीं अगर हम बात करें इंस्टीट्यूशनल होल्डिंग्स की, तो शेयर होल्डिंग पैटर्न के अकॉर्डिंग अगर आप यहाँ पर देखें तो जो क्यू आई आई यानी कि क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स होते हैं, उनकी होल्डिंग्स में आपको अपसाइड ग्रोथ देखने को मिली है, यानी कि लगभग वो 64 परसेंट, जो कि एक बहुत बड़ी परसेंटेज मानी जाती है, जिसमें अगर आप देखो तो विदेशी और भारतीय यानी कि एफ I I और डी I I दोनों मिलाकर 64 परसेंट की होल्डिंग है, जो कि एक बहुत बड़ी होल्डिंग मानी जाती है, क्योंकि इसमें प्रमोटर्स की होल्डिंग ज़ीरो है। अब प्रेडिक्शंस की बात करते हैं कि आखिर यहाँ से प्रेडिक्शन क्या हो सकती है। तो मार्केट एक्सपर्ट और मीडिया रिपोर्ट के अनुसार yes bank के शेयर का टारगेट प्राइस 2024 के लिए चालीस रुपये के आसपास बताया जा रहा है। देखो बीस रुपये के आसपास ट्रेड करने वाला शेयर अगर चालीस पे पहुंच जाए मतलब डबल हो गया, और डबल अगर एक साल में कोई स्टॉक हो जाता तो डेफिनेटली बहुत तगड़ी ग्रोथ मानी जाती है। अभी शेयर जिस अकॉर्डिंग मूवमेंट दिखा रहा था तो बहुत जल्दी लग रहा था कि तीस रुपये के तो ईजिली टारगेट इनिशियल ईयर में ही हो जाएंगे, लेकिन जिस अकॉर्डिंग अभी जो नेगेटिव मूवमेंट है वो थोड़ा सा अब टफ दिखाई दे रहा है। लेकिन फिर भी जो टारगेट निकल के आए हैं वो चालीस रुपये के हैं, फोर्टी रुपीज़ के हैं, जो कि कहीं ना कहीं अचीवेबल तो दिखाई देते हैं। तो यहाँ से इस रिपोर्ट में जो भी चीज़ें डिस्कस करी गई मेरे ख्याल से तो काफ़ी ज़्यादा सही और एक्यूरेट नज़र आती हैं। फाइनेंशियल समरी भी एक बार ही देख लेते हैं, फिर देखेंगे म्यूचुअल फंड का डेटा। कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ जो है कंपनी की पिछले 10 साल की 11 परसेंट है, 5 साल की 2 परसेंट है, 3 साल की माइनस चार परसेंट है। और वहीं प्रॉफिट ग्रोथ जो है वो पिछले 10 साल में तो नेगेटिव है ही है, 5 साल में भी नेगेटिव ही है, लेकिन पिछले 3 साल में चीज़ें पॉजिटिव हुई हैं और प्रॉफिट ग्रोथ भी 27 परसेंट से होती हुई नज़र आ रही है। तो लॉन्ग टर्म का सिनेरियो तो आपको पता ही था क्या कुछ हुआ था, लेकिन शॉर्ट टर्म में चीज़ें अब इम्प्रूव होते हुए नज़र आ रही हैं। अब यहाँ पर हम बात करें तो आखिर म्यूचुअल फंड्स जो अपनी होल्डिंग्स कम और ज़्यादा करते रहते हैं हर महीने के अकॉर्डिंग, तो अभी तक जितना डेटा निकल के आया है जनवरी का, उसमें म्यूचुअल फंड्स ने ना तो कोई बिकवाली करी है और ना ही कोई ख़रीदारी करी है शेयर्स के अंदर yes bank के। ठीक है, तो अभी जितना एग्जैक्ट डेटा अभी तक है जो लेटेस्ट है, तो zero M F bought, zero M F sold in Yes Bank, ठीक है, in the month of January 2004, जिसकी वजह से कोई भी चेंजेस नहीं हुए हैं। जल्दी से आपको कुछ होल्डिंग्स दिखा देता हूँ। देखो निपॉन इंडिया ई टी एफ की होल्डिंग आप यहाँ पर देख पा रहे हो अच्छी खासी है। फिर निपॉन इंडिया ने अपना इंडेक्स फंड भी है जो मिड कैप 150 है, उसमें भी अच्छी खासा एलोकेशन किया है। 361 quant fund, H D F C S N P B S E fund, H D F C Nifty mid cap ने भी अच्छी खासी होल्डिंग्स जो है वो बनाई हुई है। वहीं एच डी एफ सी ने अपना इंडेक्स फंड और S N P five hundred, Motilal ने भी मिड कैप वन फिफ्टी और अपना जो फाइव हंड्रेड फंड है उसमें भी अच्छी खासी होल्डिंग बनाई हुई है। फिर अगर हम बात करें I C I C Prudential S N P B S E और इनका भी मिड कैप में अच्छा खासा एलोकेशन है। साथ के साथ Aditya Birla Sun Life mid cap में भी अच्छा खासा एलोकेशन जो है वो देखने को मिल रहा है। आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल का भी मिड कैप इंडेक्स फंड, नावी का भी mid cap index fund, SBI का भी मिड कैप इंडेक्स फंड और मिराए का ईटीएफ आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है जो कि yes bank में अपनी पोजीशन बनाए हुए है। वहीं निप्पॉन इंडिया का ETF, S N P B S E Sensex और सेम ईटीएफ एसबीआई का भी है, यूटीआई का है B S E Sensex next fifty exchange traded fund जो है और ज़ीरोधा का E L S S fund है। इन सब ने अपनी अच्छी खासी होल्डिंग yes bank में बनाई हुई है जो कि आप देख पा रहे होगे। लेकिन हाँ, अभी तक जो डेटा है उसके अकॉर्डिंग म्यूचुअल फंड्स ने ना तो इसमें कोई खरीदारी करी है और ना ही कोई बहुत बड़ी बिकवाली करी है। तो ये है म्यूचुअल फंड्स का डेटा। बाकी और जो चीज़ें थी वो मैंने yes bank की प्रीवियस वीडियो में डिस्कस करी आपके साथ, वो आप ज़रूर देखना। मैंने अपने चैनल पर आईआरएफसी की वीडियो डाल दी है, वो आप जाके ज़रूर देखना। फिर सुजलॉन के बारे में हमने बात की है, राइट इशू से रिलेटेड एक न्यूज़ निकल के आई है, वो आप ज़रूर देखना। और इस वीडियो का जैसे कि एम था थाउजेंड लाइक का, तो प्लीज़ प्लीज़ इस एम को अचीव कराइए सो that ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो मैं आपके लिए लाता रहूं। तो फिलहाल वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक करिएगा और एम को कंप्लीट कराइएगा। चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।